बुच्पुरे सिनिमा के जुबले स्टार दिनेश लाली आदम निरहुआ इंदीनों सोचल मीडिया पर काफी जाधा एक्टिव देखे जा रहे थे तभी तो सिनिमा परदे पर ना आने के बावजूद भी उनसे जुड़ी सारी जानकारियां दर्शकों के पास थी वेल एक लंपा वीकेंड बनाने के बाद निरहुआ एक नई बड़ी फिल्म के साथ सिनिमा परदे पर एंटरी ले निज़ा रहे हैं अनंजे रगुराज और प्रिमान शों सिंग द्वारा निर्मित फिल्म बंदे मातरम में निरहुआ नज़र आने वाले हैं लेकिन जैसे कि इस फिल्म में निरहुआ के आने की खबर फैली वैसे ही सभी के मन में एक प्रशन और आ गया और ये सवाल ये था कि फिल्म में पहले खिसारी को साइन किया गया था फिर क्यों निरहुआ को लिया गया ये बात सच है कि इस फिल्म में पहले खिसारी को साइन किया गया था लेकिन खिसारी के पास समय की कमी के चलते फिल्मेकर्स ने निरहुआ को साइन कर लिया इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि एक एक्टर की साइन की हुई फिल्मों को दूसरा एक्टर करे क्योंकि इससे पहले भी बलम जी लब यू फिल्म के लिए निरहुआ को साइन किया गया था लेकिन निरहुआ के पाद समय की कमी थी इसलिए बाद में काजल रागवानी के साथ खेसारी को ही इस वर्म के लिए चुल लिया गया नेक्स्ट टू नाइन न्यूज बोचपुरिया से ममता की रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमें संपस करें